फोल्ड्स क्या है, फोल्ड्स के प्रकार क्या है, फोल्ड्स की Geometry क्या है, कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं फोल्ड्स को बनने में। जैसे हमने फॉल्ट्स पढ़ा था कि फॉल्ट्स क्या होते हैं, फॉल्ट्स के कितने प्रकार होते हैं, फॉल्ट्स की बेसिक Geometry क्या है, ये सारी चीज़ों पे बात की थी। ठीक उसी प्रकार हम अब फोल्ड्स की बात करेंगे कि फोल्ड्स होते क्या हैं। फोल्ड्स मीन्स कि folds means folds are the manifestation of compressional stress representing undulating rock surface. तो हमें बेसिक मोटा-मोटा तीन चार टर्म पढ़ना, एक है कंप्रेशनल स्ट्रेस, एक है अंडुलेटिंग रॉक डिफॉर्मेशन। पहले जानते हैं कि कंप्रेशनल स्ट्रेस क्या होता है। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने बतलाया था कि कंप्रेशनल स्ट्रेस क्या होता है। कंप्रेशनल स्ट्रेस मीन्स जब एक ही डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है। देखिए एक डायरेक्शन ये है, एक डायरेक्शन ये है, हमने एक ही डायरेक्शन में फोर्स लगाया तब उसको हम कहेंगे कंप्रेशनल स्ट्रेस। कंप्रेशनल स्ट्रेस से क्या होगा, या तो रॉक बॉडी ऊपर की तरफ उठेगा, एक ही डायरेक्शन में लगाएंगे, या तो रॉक बॉडी नीचे की तरफ जाएगा। तो हम कह सकते हैं folds are the manifestation of compressional stress और यह रिप्रेजेंट करता है rock deformation, undulating rock deformation. Rock deformation क्या होता है? रॉक डिफॉर्मेशन मीन्स कि change in shape, size, volume of the rock is called deformation. अब हम इसके प्रोसेस से जानते हैं कि कैसे हुआ होगा, तो हमें व्हाट और अच्छे समझ में आएगा कि व्हाट, व्हाट इज फोल्ड। ये समझ लीजिए एक पेज है, पेज को मान लेते हैं कि ये रॉक सरफेस है, ठीक है। रॉक सरफेस पे हमने एक ही डायरेक्शन में फोर्स लगाया, इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में, एक ही डायरेक्शन में दोनों तरफ। तो जब हम फोर्स लगा रहे हैं तो हम क्या देख रहे हैं कि यह धीरे-धीरे ऊपर की तरफ उठता जा रहा है, ऊपर की तरफ उठना, उठाव देखने को मिल रहा है। और हम क्या कर रहे हैं, इस पे कंप्रेशनल स्ट्रेस लगा रहे हैं सेम डायरेक्शन में। तो folds are the manifestation of compressional stress that represent undulating rock surface, rock deformation. तो जब हम फोर्स लगा रहे हैं तो इसके चेंज, पहले ये ऐसे था, अब ये हो गया इस शेप में फोर्स लगाने के कारण, तो इसमें कुछ चेंज आया होगा, लेंथ, ब्रेथ, हाइट, तो वो जो चीज़ दिखाएगा उसको हम फोल्ड कहेंगे। अब हम फोल्ड के Geometry पे आ जाते हैं कि इसके कौन-कौन से भाग हैं। पहले हम जानते हैं ड्यू टू कंप्रेशनल स्ट्रेस ये हमारा फोल्ड बना, ठीक। फोल्ड बनने के बाद इसके भागों पे आ जाते हैं। भाग में जैसे हमारे दो हाथ होते हैं, भुजाएं, उसी तरह फोल्ड के भी दो भुजाएं होती हैं, यानी कि ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन, इसको हम कहते हैं, जैसे हमारे कहते हैं कि भुजाएं, उसी तरह इसको हम कहते हैं, जब फोल्ड के होंगे तो उसको हम कहेंगे लिम्स। लिम्स जो है, एक फोल्ड के अंदर दो लिम्स होते हैं। कितने लिम्स होते हैं? दो लिम्स। ये एक हिस्सा ये, एक हिस्सा ये, तो लिम्स कितने होंगे? दो। और जो ऊपर वाला सबसे टॉप मोस्ट कर्वेचर होगा, जो सबसे टॉप मोस्ट कर्वेचर होगा उसको हम कहेंगे हिंज, और जो एक्सियल प्लेन वह चीज़ होता है जो इसको, ये जो आप देख रहे हैं कि ये जो फोल्ड है इसको दो भागों में जब बांट दिया जाए इमेजिनरी लाइन के थ्रू, तब उसको हम कहेंगे एक्सियल प्लेन। और एक टर्म आता है इंटरलिम्ब एंगल। इंटरलिम्ब एंगल क्या होता है? हमने कहा ये लिम्ब होता है, लिम्ब के द्वारा जो बनाया गया एंगल है ये किस एंगल पे बनता है उसको हम कहते हैं इंटरलिम्ब एंगल। अब हम चलते हैं इसके types की तरफ कि कितने प्रकार के फोल्ड्स होते हैं। Types से पहले हम जान लें कि कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं फोल्ड को बनने के लिए और कौन-कौन से प्रभावित करते हैं फोल्ड जब बनता है। तो पहला है स्ट्रेंथ ऑफ the rock. मान लीजिए ये रॉक सरफेस है, ठीक, रॉक सरफेस से हमने कंप्रेशनल स्ट्रेस लगाया। मान लीजिए हमने स्ट्रेस लगाया, अगर वो सॉफ्ट रॉक होगा तो ऊपर की तरफ उठेगा, ठीक, उसका कंपोजिशन कैसा है, सॉफ्ट है। और जब इसका कंपोजिशन मतलब कि हार्ड रॉक का हो जाएगा तो वह नीचे की तरफ जाएगा। यही फोल्ड, यही जब कंप्रेशनल स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ लगेगा तो ये डिटर्म डिपेंड करता है रॉक कैसा है, रॉक डिटरमाइन करेगा। मान लीजिए रॉक हार्ड है और स्ट्रेस कम है तो फोल्ड बनने की आसार कम है। मान लीजिए रॉक आपका बहुत ज़्यादा हार्ड है और स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है, रॉक बहुत हार्ड है और स्ट्रेस भी बहुत ज़्यादा है, तो आपका फोल्ड बनने की आसार है। लेकिन हार्ड रॉक में बेसिकली देखा जाता है कि वो नीचे की तरफ डाउनवर्ड उसका मूवमेंट होता है। यदि सॉफ्ट रॉक हुआ और यदि आपका फोर्स बहुत ज़्यादा हुआ तो यानी इससे क्या हुआ कि हमारा बहुत आसानी से फोल्ड बन जाएगा। अब हमारा दूसरा डिटरमाइनिंग फैक्टर है वो है मैग्नीट्यूड, यानी कि, कितना कितना ज़्यादा बल लग रहा है, कितना कम बल, बल एक मतलब कि समझिए फोर्स, फोर्स डिटरमाइन करेगा। यदि फोर्स ज़्यादा लगेगा तो फोल्ड अच्छा बनेगा, बड़ा बनेगा, और वहीं दूसरी तरफ आपका फोर्स कम है और रॉक कंपोजिशन भी अलग है तो आपको वैसा देखने को नहीं मिलेगा। अब हम समझते हैं उसके प्रकार पे आ जाते हैं, कितने types के होते हैं। ये फोल्ड्स के कुछ types हैं। नंबर एक पे based on interlimb angle. Interlimb angle जो लिम्ब के द्वारा एंगल बनाया गया उसके आधार पे कितने प्रकार के फोल्ड है। Based on symmetry, based on appearance, यानी देखने में किस प्रकार का है उसके अनुसार कितने फोल्ड होते हैं, ये बातें हैं। तो बेस्ड ऑन इंटरलिम्ब एंगल के आधार पे चार प्रकार के फोल्ड बतलाए गए हैं। एक है जेंटल फोल्ड, एक है ओपन फोल्ड, एक है टाइट फोल्ड, एक है आइसोक्लिनल फोल्ड। जेंटल फोल्ड तब होगा जब इंटरलिम्ब एंगल 120 से 180 के बीच में होगा, तब उसे हम जेंटल फोल्ड कहेंगे। वहीं जब फोल्ड का जो साइज है, वो एंगल है, वो इंटरलिम्ब एंगल 60 टू 120 डिग्री होगा, तब इसको हम ओपन फोल्ड कहेंगे। वहीं जब 10 टू 60 डिग्री होगा तब उसे हम टाइट फोल्ड कहेंगे। आइसोक्लिनल फोल्ड बहुत कम देखने को मिलता है जब इंटरलिम्ब एंगल 0 डिग्री सेल्सियस हो। आइए अब हम मॉडल के सहायता से समझे कि ये कैसे बनता है।
सपोज कीजिए ये पेज है और पेज के अनुसार अब हम लिम्ब पे प्रेशर डाल रहे हैं तो ये जो एंगल बनेगा पहला ये हो जाएगा 180 टू 120, 180 के बीच में, और इससे ज़्यादा प्रेशर डालेंगे तो ये कन्वर्ट हो जाएगा 160 टू 120 में, और ज़्यादा प्रेशर डालेंगे तो ये बन जाएगा आपका 10 टू 60 में, और प्रेशर डालेंगे तो ये आइसोक्लिनल फोल्ड जो कि डी-, जीरो डिग्री एंगल बनाएगा ये बन जाएगा। तो हम यह कंक्लूड कर सकते हैं कि ये जो 60 टू 180, 60 टू 120, ये जो डिफरेंस देखने को मिल रहा है, ये डिफरेंस का कारण है एक रॉक, दूसरा है हमारा फोर्स। यदि फोर्स ज़्यादा लगाएंगे तो एंगल जो है वह हमारा ठीक बनेगा, यानी कि कम बनेगा। वहीं फोर्स यदि कम लग रहा है तो एंगल कम बनेगा, अ, अगर फोर्स कम लग रहा है तो एंगल कम, एंगल ज़्यादा बनेगा। ये सारे फैक्टर्स हैं इंटरलिम्ब। अब हम समझते हैं बेस्ड ऑन सिमेट्री के आधार पे। एक होता है ए सिमेट्रिकल फोल्ड, एक होता है एसिमेट्रिकल फोल्ड, एक होता है रिकम्बेंट फोल्ड, एक होता है ओवरटर्न्ड फोल्ड। पहले हम समझते हैं कि सिमेट्रिकल फोल्ड क्या होता है। Symmetrical fold means, symmetrical fold तब बनेगा और ये बहुत कम देखने को मिलता है जब फोर्स जो है, जो एक तरफ से फोर्स लग रहा है दूसरे तरफ से फोर्स लग रहा है, जब फोर्स सिमिलर होगा तब सिमेट्रिकल फोल्ड बनेगा, और जो एंगल बनाएगा आपका जो एक्सियल प्लेन है वो 90 डिग्री का बनाएगा, तब हम इसको कहेंगे पर, परफेक्टली वर्टिकल जब एंगल बनेगा तब इसको हम कहेंगे सिमेट्रिकल फोल्ड। वहीं जब एक लिम्ब बड़ा एक लिम्ब छोटा हो तब उस समय हम उसे एसिमेट्रिकल फोल्ड कहेंगे। एक लिम्ब बड़ा एक लिम्ब छोटा हो तो उसको हम एसिमेट्रिकल कहेंगे। ऐसा डिफरेंस क्यों देखने को मिलेगा लिम्ब में? क्योंकि जिस तरफ से फोर्स ज़्यादा लगेगा उसका लिम्ब जो है वह बड़ा देखने को मिलेगा। सपोज कीजिए ये पेज है, ये रॉक सरफेस है, इस पे हमने इस तरफ से फोर्स ज़्यादा लगाया तो ये आप देख रहे होंगे ये अपना कांस्टेंट है, तो इसका ये यहीं पे कम फोर्स लगा रहा है, यहाँ पे से ज़्यादा मैं फोर्स लगा रहा हूँ तो इसका जो लिम्ब का एंगल है वो हमारा एक तरफ का बढ़ जाएगा, तो उसे हम एसिमेट्रिकल यानी कि टेढ़ा मेरा टाइप। ये देखिए जब ऐसा एंगल बने यानी कि जो लिम्ब है, लिम्ब का साइज जो है वो इक्वल हो एक दूसरे के, जितना इसका है उतना इसका हो जाए तब हो जाएगा हमारा ए सॉरी सिमेट्रिकल। वहीं दूसरी तरफ जब ऐसे बने, एक ऐसे है एक ऐसे है, तो इस लिम्ब का साइज जो है वो बड़ा है इन कंपैरिजन टू इसके, तो उसको हम एसिमेट्रिकल कहेंगे। और ये आता, ये एसिमेट्रिकल फोल्ड तब लगेगा जब एक तरफ से फोर्स ज़्यादा लगे, और जब फोर्स इतना ज़्यादा हो जाए कि वह हॉरिजॉन्टल हो जाए, ये चीज़ ये ऐसे थी अब आगे चल के ऐसी हो जाए, तब इसको हम कहेंगे एसिमेट, वो सॉरी रिकम्बेंट फोल्ड। और और ज़्यादा मूवमेंट हो जाए तब उसको हम कहेंगे जब एक्सियल प्लेन जो दो भाग में बांटता है वो हॉरिजॉन्टली हो जाए। एक्सियल प्लेन क्या होता है, वर्टिकली होता है। जब ये हॉरिजॉन्टली हो जाए तब इसको हम कह देंगे रिकम्बेंट फोल्ड। और रिकम्बेंट फोल्ड बहुत ज़्यादा प्रेशर लगाने के कारण, बहुत ज़्यादा फोर्स लगाने के कारण होता है। और उसके बाद जब रिकम्बेंट फोर्स से ज़्यादा फोर्स लग जाए तब जो आकृति बनेगी उसको कहेंगे ओवरटर्न्ड फोल्ड। अब हम समझते हैं on the basis of अपीयरेंस के आधार पे कितने प्रकार के फोल्ड होते हैं। एक होता है एंटीक्लाइन, एक होता है सिंक्लाइन। एंटीक्लाइन जो है वो कन्वेक्स शेप का होता है, ये इस प्रकार, इसको हम एंटीक्लाइन कहेंगे, ये कन्वेक्स शेप का है। ये जो ऊपर टॉप मोस्ट भाग है है कि ये कन्वेक्स शेप का होगा। दूसरा कैरेक्टरिस्टिक्स है कि ये सिमेट्रिकल, एसिमेट्रिकल दोनों हो सकता है फोल्ड। इसको हम सिमेट्रिकल एंटीक्लाइन और एसिमेट्रिकल एंटीक्लाइन कह सकते हैं। और जो इसका रॉक होगा, जो ओल्डेस्ट रॉक होगा वो कोर में होगा, कोर में हमारा होगा ओल्डेस्ट रॉक इस, और जो आपका जो न्यूएस्ट रॉक होगा वो टॉप सरफेस पे होगा, न्यूएस्ट और यंगेस्ट रॉक। ये हो गया एंटीक्लाइन। अब हमारी बारी आ गई सिंक्लाइन की। सिंक्लाइन ठीक इसका उल्टा होगा। जब इसको हम कंटिन्यू करेंगे फिगर को तो फिर एक सिंक्लाइन आएगा, फिर एक एंटीक्लाइन आएगा, इस प्रकार का। तो सिंक्लाइन ये होता है, ये जो है इसको हम सिंक्लाइन कहते हैं। सिंक्लाइन जो है वह कनकेव शेप का होगा, ठीक इसका विपरीत, एंटीक्लाइन का ठीक विपरीत ये कनकेव शेप का होगा। और जो ओल्डेस्ट रॉक है वह उसका ऊपरी सरफेस पे होगा, ऊपरी सरफेस पे हमारा ओल्डेस्ट रॉक, और जैसे जैसे नीचे चलते जाएंगे ये हमारा न्यूएस्ट रॉक आता जाएगा, यानी कि यंगेस्ट रॉक। यंगेस्ट रॉक नीचे होगा और ओल्डेस्ट रॉक जो है हमारा ऊपर होगा। इसका एग्जाम्पल हो जाएगा हमारा great rift valley of Africa और हमारा रिफ्ट वैली कोई भी, और जो न्यूएस्ट का एग्जाम्पल हो जाएगा माउंटेन रेंजेस। ओल्डेस्ट जहाँ ऊपर होगा वो है रिफ्ट वैली, और ओल्डेस्ट जहाँ बीच में होगा, कोर में होगा, वो हो जाएगा हमारा माउंटेन। ये हमारे एग्जाम्पल हो गए, ये आ सकते हैं, इस वजह से मैं बता रहा हूँ। अब हम जानते हैं एंटीक्लोरियम क्या होता है। इसी के अंदर एंटीक्लाइन के अंदर आता है। एंटीक्लोरियम मीन्स एक बड़े एंटीक्लाइन में छोटे-छोटे एंटीक्लाइन जब इंक्लूड हो जाते तब उसको हम एंटीक्लोरियम कह देते। वहीं जब एक बड़े सिंक्लाइन में छोटे-छोटे सिंक्लाइन देखने को मिलेंगे तो उसको हम सिंक्लोरियन कह देंगे। मैंने एंड types ऑफ फोल्ड में एंटीक्लाइन सिंक्लाइन में बताया कि ऊपर वाला जो लेयर होगा वो न्यूएस्ट होगा माउंटेन रेंजेस में, और जो कोर वाला रीजन है वहाँ पे ओल्डेस्ट रॉक पाया जाएगा। इस प्रकार आप सबको कोरिलेट कर दीजिएगा, gentle fold, symmetrical fold, asymmetrical, recumbent, overturn. Symmetrical में भी मान लेते हैं एक तरीके का सिमेट्रिकल माउंटेन बन गया तो एक ही दोनों डायरेक्शन में सेम अवस्था का बल, मतलब सेम मैग्नीट्यूड का बल लगा तो वो एक प्रकार का बन गया, तो उसे हम सिमेट्रिकल फोल्ड कह देंगे। सिमेट्रिकल फोल्ड में भी न्यूएस्ट ऊपर हो जाएगा, ओल्डेस्ट कोर में। ये आप अब सिंक्लाइन से आप जोड़ के देख सकते हैं। ये मैं एक चीज़ बतला दिया एंटीक्लाइन सिंक्लाइन में, आप सबसे इसको जोड़ के देख सकते हैं। I hope कि आपको वीडियो लेक्चर समझ में आया होगा और पसंद आया होगा। Thank you.